बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अस्सालाम अलेकुम स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब आज हमारा बुक पे थोड़ा सा काम है हमने एक्सरसाइस करनी है तो आप लोग अपनी बुक और पैंसिल निकाल लें तो अब हम अब्जिक्टिफ स्टार्ट करते हैं यह मेरी बुक पे चेक हुआ है बट मिटा हुआ है तो मैं साथ साथ पॉइंटर से लिख दूँगी आपने पैंसिल से लिख रहे है ताकि आपको नज़र आए मैं इसलिए लिख रही हूँ सबसे पहले हैं फिर इन दा ब्लैंक्स जाइलम इन प्लांट्स प्लांट्स के अंदर जो जाइलम होता है जिस्ते पानी पोदो को मिलता है वो लोंग बड़े लंबे और मुर्दा से बना होता है उन सेल्स को क्या कहते हैं अपने पढ़ा हुए वैसल्स वी ए डबल एस ई एल एस वैसल्स सेकिंड है फ्लोईम अब जो फ्लोईम जिससे फूर्ट जाती है वो एक बरीग सी छोटी सी दिवार मतलब उस तरह की ट्यूब से बना होता है उन्हें क्या कहते है कौन से सेल्स होते थे वो सीव ट्यूब सेल्स स्पैलिंग क्या होंगे S-I-E-V-E सीव T-U-B-E-S स्पैलिंग क्या कहते है T-I-R-A-T-I-O-N ट्रांस्पाइब रेशन नेक्स्ट है गैसियस एक्सचेंज इंदा लंग्स टेक्स प्लेस इंदा जो हवा का तबादला होता है गुजर का लंग्स में किस चीज़ के जरी होती है अल्वियोलाई A-L-V-E-O-L-I जो हवा की थैलिया नहीं बनी होती गोल-गोल उनके जरी है उसके बाद है A-Thin-Wald Blood Vessel एक बिल्कुल पत्ली सी Blood Vessel विच फॉर्म्स अ कनेक्शन जो के एक लिंक बनाती है जोडती है Between an Artery and Vane Is called Artery और Vane को कौन सी Blood Vessel मिलाती है जो तीसरी रह गई और वो कौन सी है Capillary C-A-P-I-L-L-A-R-Y Capillary Next है हमारे पास F Food is broken down जो खुराक है वो तोड़ फोड़ हो जाती है Into simple soluble substances चोटे चोटे हल शुदा मादे में By the action of किस चीज़ की अमल से हमने question में पढ़ा था enzymes के जरीए E-N-Z-Y-M-E-S Enzymes Next हमारे पास है G Digested food जो हजम शुदा कुराक होती है Is absorbed by the वो जजब हो जाती है By the dash found in the small intestine जो कि small intestine में पाया जाता है वो क्या चीज़ होती है V-I-L-I-L-I-L-I उसमें जाके कुराक सारी जजब हो जाती थी उसके बाद है हमारे पास H, the dash and kidneys are the main organs of excretion excretion होता है बाहर जाना उसका बाहर खालिज हो जाना तो kidneys के साथ और कौन सी चीज़ होती है जो excretion की और्गन होते है जिनसे चीज़े बाहर मतब excretory होती है lungs L-U-N-G-S lungs उसके बाद हमारे पास है I the nervous system is made up of specialized cell called dash जो हमारा पूरा nervous system होता है वो किस चीज़ से बना होता है बही neurons है तो N-E-U-R-O-N-S neurons next है J a dash action is an involuntary response which takes place without thinking वो कौन सा अमल होता है जो गैर इडादी खुद बखुद हो जाता है मतब हमारी मर्दी के बगएर मतब हम अभी उसके बारे में सोचते हैं नहीं है और बगएर सोचे हो जाते है उसको कहते है reflex action R-E-F-L-E-X ठीक है next है the path of nerve impulse is called a dash जो nerve impulse का रास्ता होता है उसको क्या कहते है reflex R-E-F-L-E-X reflex arc A-R-C next है last हमारे पास sneezing and coughing जो sneezing और ये खांसी नजला जुकाम बगएर होता है are examples of ये किस चीज़ की मिसाले हैं बई reflex action की R-E-F L-E-X A-C-D-I-O and reflex action भी होगी complete next question number three name the parts of the digestive system जो हमारे हजम करने वाज़े system था उसके parts के name लिखना है कोई भी चार तो हम लिखते हैं सबसे पहले हमारे पास food pipe F-O-O-D food P-I-P-E pipe दूसरा लिख देते हैं stomach मेदा वह खुराब की नाली होता है food pipe S-T-O-M-A-C-H stomach उसके पाद हमारे पास होता है small intestine छोटी हाथ S-M-A-L-L small I-N-T-E-S-T-I-N-E small intestine और हमारे पास large intestine लिख देते हैं L-A-R बढ़ियांत L-A-R-G-E large I-N-E-N-T-E-S-T-I-N-E large intestine अब यह हो गया आपने पनी books पे लिख लेना है इसको और इनको copy पे लिख के देखना है rough copy पे और यह आपने सुनानी भी है और पर मुझे videos बना के आपने send करनी है ठीक है जी very good आज के आपकी diary है chapter number two exercise question two and three learn और message of the day है be polite and keep calm नर्मी से रहें और खमोशे से रहें क्योंकि यह दोनों बहतरीन आदाद हैं जोके बहतरीन इनसानों में होती हैं अपना बहुत सारा खयाल रखिएगा आपकिस्तान जिन्दाबाद